Hello everyone, welcome to Sneha History Classes. I hope you all are doing well. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे the first battle of Panipat. इससे पहले मैंने ऑलरेडी पार्ट वन अपलोड कर दिया है जिसमें हमने डिस्कस किए थे बाबर के कॉन्क्वेस्ट के बारे में, थोड़ा सा हमने उसकी पर्सनल लाइफ के बारे में भी डिस्कस किया था। इसके साथ साथ हमने डिस्कस किया था causes of the first battle of Panipat. तो आगे शुरू करते हैं, आज हम कंप्लीट करते हैं the events results of the first battle of Panipat और क्या रीजंस थे कि बाबर जो है इस बैटल में इतने सक्सेसफुल हो पाए और आगे उनके सामने क्या-क्या डिफ़िकल्टीज थी। तो बहुत कुछ है जानने को, तो चलिए शुरू करते हैं। So we have already discuss the causes of the first battle of Panipat. आज हम बात करेंगे इवेंट्स के बारे में और उसके बाद results के बारे में। तो आपको पता है एक तरफ मिलिट्री फोर्स है किसकी, इब्राहिम लोदी जो कि अफगान रूलर है उनकी, और दूसरी तरफ है किसकी सेना, एक वो है बाबर की सेना जो कि मुगल आर्मी है। तो आप देखेंगे ट्वेल्थ अप्रैल को 1526 को ये जो आर्मी है ये फेस टू फेस आती है in the historic battle of Panipat. और ये आप देखेंगे 12 अप्रैल को ये आमने सामने आती है और लगभग आठ दिन तक जो ये है आमने सामने ही रहती है, मतलब कोई भी जो है लड़ाई शुरू नहीं करता है। अल्टीमेटली आप देखेंगे इब्राहिम लोदी जो है वो अटैक करते हैं मुगल आर्मी में पहले और वहाँ से आप देखेंगे बैटल शुरू हो जाती है। बट नाइनटीन्थ अप्रैल को आप देखेंगे आगे चलकर जो बाबर है रात को अटैक करते हैं इब्राहिम के जो लोग हैं उनके ऊपर, बट वो जो अटैक था वो सक्सेसफुल नहीं हो पाता है। बट इस तरीके से क्या होता है कि जो इब्राहिम लोदी की आर्मी है, जो दिल्ली आर्मी है, वो आके एक बहुत बड़े स्पेस पे, ओपन स्पेस में जो है फाइट शुरू हो जाती है बाबर और दिल्ली की आर्मी के बीच में। अब because जो आर्मी है वो एक लार्जर स्पेस में है तो यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है बाबर को, और बाबर इस सिचुएशन में ही adopted the Tulugma tactics of warfare. And इसके साथ साथ आर्टिलरी एक्शन जो है उनका वो काफ़ी काम आता है इस बैटल में। और ये आर्टिलरी एक्शन को कौन हैंडल कर रहे थे, उस्ताद अली एंड मुस्तफ़ा, जो कि दो आर्टिलरी एक्सपर्ट थे बाबर के टाइम पे। तो अब क्या होता है, चारों तरफ से आप देखेंगे मुगल आर्मी अफगान आर्मी को घेर लेती है और बुरी तरीके से जो है उनको हराया जाता है। They were been routed and slaughtered. और यहाँ पे आप देखेंगे मुश्किल से छः घंटे भी ये बैटल नहीं चलती है और अल्टीमेटली इब्राहिम लोदी की बहुत बुरी तरीके से हार होती है। और इस बैटल में आप लगभग देखेंगे फिफ्टीन थाउजेंड अफगान्स जो हैं उनकी मौत होती है अलॉन्ग विद इब्राहिम लोदी, और उनके साथ दे रहे थे हिंदू राजा विक्रमजीत ऑफ ग्वालियर, उनकी भी यहाँ पे मौत हो जाती है। तो इस तरीके से जो मुगल आर्मी है वो पूरी तरीके से अफगान आर्मी का सफाया कर देती है।
तो अब हम देखते हैं रिजल्ट्स, अब देखते हैं क्या होता है इसके बाद। तो ये हम पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। End of the Afghan ruler, और इसी हार के साथ आप देखेंगे जो पहली बैटल थी पानीपत की जो 1526 में लड़ी गई थी, उसके बाद आप देखोगे अफगान रूल जो है वो इंडिया में ख़त्म हो जाता है। और इब्राहिम लोदी जो लास्ट अफगान सुल्तान थे दिल्ली के, वो इस बैटल फील्ड में उनकी मौत हो जाती है। इसके साथ साथ हिंदू राजा जो विक्रमजीत है ग्वालियर के, उनकी भी मौत हो जाती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे अफगान एम्पायर जो है दिल्ली में या इंडिया में फ़िलहाल के लिए ख़त्म हो जाता है और यहाँ से मुग़ल आर्मी की जो है शुरुआत होती है। नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं foundation of a new dynasty that is the Mughal empire. And यहाँ से क्योंकि विक्ट्री होती है बाबर की First battle of Panipat में, तो जिससे आप देखेंगे यहाँ पे एक नया एम्पायर स्टैब्लिश होता है जो है मुगल एम्पायर। एंड इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं marked the end of the second stage of conquest of Hindustan. देखिए हमने पहले ही वीडियो में डिस्कस किया है कि किस तरीके से बाबर ने पहले भी इंडिया में जो है आने की कोशिश करी थी। ये सेकंड स्टेज था बाबर का हिंदुस्तान को कॉन्क्वेस्ट करने का। अभी ये फाइनल स्टेज नहीं है, अभी आपको पता है उनको और भी आगे बहुत सारी बैटल्स फाइट करनी है और और भी स्ट्रॉन्ग पावर्स को हराना है। तो अभी ये है सेकंड स्टेज जो था कॉन्क्वेस्ट ऑफ हिंदुस्तान का, वो कंप्लीट होता है और बिल्कुल the battle was decisive not only in the military but political sphere as well, क्योंकि आप देखेंगे पॉलिटिकली भी एक स्ट्रॉन्ग uh, जो एम्पायर था सेंटर में मुगल अफगान एम्पायर, वो पूरी तरीके से उसका खात्मा कर दिया जाता है। तो जिस तरीके से हम अगर इसको कंपेयर करें जो ब्रिटिशर्स की विक्ट्री थी, जैसे कि रॉबर्ट क्लाइव ने बैटल ऑफ प्लासी जो फाइट करी थी 1757 से, वहाँ से इन्होंने स्टैब्लिश किया था ब्रिटिश रूल इंडिया में। उसी तरीके से आप देखेंगे First battle of Panipat के थ्रू जो है आप देखेंगे बाबर ने मुगल एम्पायर जो है इंडिया में स्टैब्लिश किया था। अभी इसको और आगे फ्लरिश करना है, ठीक है। नेक्स्ट हम पॉइंट देख लेते हैं, Babur brought Delhi and Agra under his domain. क्योंकि आपको पता है अफगान रूल ऑलरेडी काफ़ी जो है वीक हो चुका था और इनके पास इब्राहिम लोदी के पास सिर्फ दो मेन रीजन्स थे, दिल्ली और आगरा। तो जब बाबर उनको हराते हैं तो इस तरीके से दिल्ली और आगरा का एरिया उनके अंडर आ जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हम देखेंगे Babur acquired the fabulous wealth of India, जो कि उनका ड्रीम भी था और जो भी उन्होंने कहानियाँ सुनी थी कि जो इंडिया है वो बहुत ही ज़्यादा रिच कंट्री है, वो बिल्कुल जो उनका सपना है वो पूरा होता है। और इब्राहिम लोदी को हराने के बाद उनकी जो ट्रेजरी है वो उसके पा, उनके पास आ जाती है। और यहाँ इसके साथ साथ ही जो वर्ल्ड फेमस कोहिनूर डायमंड है वो भी आप देखेंगे बाबर के पास आ जाता है। और इस विक्ट्री को सेलिब्रेट करने के लिए वो सारा खजाना अपने नोबल्स के बीच में बांटते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। ऐसा बोलते हैं कि मिनिस्टर्स, पॉपर्स, प्रिसेप्टर्स सबके बीच में वो बांटते हैं। तो इस तरीके से इस मौके को ये सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं, Babur got inspiration from this victory and decided to stay and conquer India. देखिए बाबर ने भी नहीं सोचा था कि वो आगे क्या होगा उनके साथ। बट जब वो इंडिया में आते हैं और वो देखते हैं कि इंडिया इतना रिच कंट्री है, ठीक है, और अफगान्स को उन्होंने बड़े आराम से हरा दिया है, तो वहाँ से उनको इंस्पिरेशन मिलती है कि उनको आगे भी बैटल फाइट करनी है और कोशिश करनी है कि कितना ज़्यादा से ज़्यादा एरिया जो है वो इंडिया का कॉन्कर कर पाए। इसी वजह से वो after this battle of Panipat वो डिसाइड करते हैं कि वो काबुल वापस नहीं जाएंगे, रादर वो इंडिया में रहेंगे और यहाँ पे अपना एम्पायर एक्सटेंड करेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं wide use of artillery came into vogue. तो इससे पहले जैसा कि हम इब्राहिम लोदी के टाइम पे देखें तो उनके पास इतनी स्ट्रॉन्ग आर्टिलरी नहीं थी और यही रीज़न था कि बाबर जो है वो इब्राहिम लोदी को इस बैटल में हरा पाए क्योंकि उनके पास आर्टिलरी बहुत स्ट्रॉन्ग थी। तो इस तरीके से आप देखोगे इस बाबर की विक्ट्री के बाद आर्टिलरी का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा वॉरफेयर में यूज मतलब इस्तेमाल होना शुरू हो गया था। नेक्स्ट हम देखते हैं Mughal Rajput war became inevitable. अब देखिए एक और स्ट्रॉन्ग पावर इंडिया में है राजपूत पावर, ठीक है, जिसके बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर है राणा सांगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्योंकि मुगल्स ने ये डिसाइड किया कि बाबर ने ये डिसाइड किया कि वो काबुल वापस नहीं जाएंगे, तो उसको उससे ये क्लियर हो गया था बिकॉज राणा सांगा भी दिल्ली के थ्रोन पे बैठना चाहते थे, तो यहाँ पे दोनों के जो जो भी डिज़ायर्स हैं वो क्लैश कर रहे हैं, तो इसी वजह से आप देखेंगे तो इट बिकेम इनएविटेबल, इनके बीच में अब वॉर होनी ही होनी थी। नेक्स्ट हम देखेंगे it enhance Babur's dignity and prestige. तो बिल्कुल ये पहला बैटल ऑफ पानीपत जो था वो बहुत ही इंपॉर्टेंट था क्योंकि दिल्ली जो है एक पावरफुल पावरफुल एरिया है इंडिया का। अगर बोला जाता है जो दिल्ली को कैप्चर कर लेगा वो पूरे इंडिया का मालिक बन जाएगा। तो सिमिलरली बिकॉज बाबर ने अब दिल्ली को कैप्चर कर लिया था तो इसकी वजह से उनकी डिग्निटी और प्रेस्टीज काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट हम देखेंगे एंड ऑफ बाबर्स मिसफॉर्च्यून्स। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि काफ़ी सारी फाइट्स उन्होंने लड़ी है इससे पहले और इतने लकी वो नहीं रहे थे, बट इस बैटल के बाद डेफिनेटली वो बहुत ही लकी प्रूव होते हैं। और आपको मालूम है मुगल एम्पायर आगे चलकर 300 सालों से भी ज़्यादा जो है भारत में आपको देखने को मिलेगा। तो वो उस जो बाबर का जो अनलकी डेज थे वो ख़त्म हो जाते हैं और लकी डेज यहाँ से शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे फुलफिलमेंट ऑफ बाबर्स एम्बिशन। और ये भी मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जो बाबर थे वो काफ़ी एम्बिशियस थे और वो चाहते थे अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ को प्रूव करना, एज अ मिलिट्री जनरल वो कैसे हैं वो चीज़ को वो प्रूव करना चाहते थे और वो बाखूबी उस चीज़ को पूरा कर पाए, वो बिल्कुल उस चीज़ को प्रूव कर पाए through the battle of Panipat. So ये आप देखेंगे this was the result of the battle, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं कि कॉजेज ऑफ बाबर सक्सेस, कि क्या-क्या रीजंस थे कि जिसकी वजह से जो है बाबर की विक्ट्री होती है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में। तो सबसे पहले हम देखेंगे Ibrahim Lodi suspicious nature and injudicious injudicious policies. तो देखिए इब्राहिम लोदी, जैसा कि हमने बोला कि इतने वीक, काफ़ी वीक रूलर रूलर थे और उनके टाइम पे काफ़ी अनार्की, काफ़ी कन्फ्यूजन जो है वो क्रिएट हो चुका था। उनके नोबल्स उनका साथ नहीं दे रहे थे, यहाँ तक कि उनके जो अंकल हैं आलम खान, दौलत खान, ठीक है, ये लोग भी उनका साथ नहीं दे रहे थे। तो जिसकी, क्योंकि उसके पीछे ये था कि वो हर किसी पे शक करते थे, वो किसी पे भरोसा नहीं करते थे। सो ये जो उनका नेचर था, इसकी वजह से जो है आप देखेंगे कि उनके ही लोग जाके जो है बाबर को इन्वाइट कर देते हैं उन्हीं के खिलाफ। तो ये एक मेजर रीज़न था जिसकी वजह से इब्राहिम लोदी की हार होती है। नेक्स्ट हम देखेंगे absence of any strong centralise power in India, कि सेंटर में कोई स्ट्रॉन्ग पावर नहीं है। Ibrahim Lodi as I mentioned वो काफ़ी वीक हो चुके हैं, ठीक है, और उन्होंने क्योंकि बहुत टाइम से बहुत कोई बैटल भी फाइट नहीं करी थी, तो मिलिट्री मिलिटरीली भी उनको नहीं पता था वो कितने स्ट्रॉन्ग होंगे एक बैटल में, ठीक है। और यही रीज़न था कि First battle of Panipat में उनको बड़े आराम से जो है बाबर हरा देते हैं। तो because centre में कोई पावर नहीं है, तो ये भी एक रीज़न है बाबर के जीतने का। नेक्स्ट हम देखेंगे Babur was an experienced and seasoned general. वो जब से छोटे थे, बारह साल की उम्र से ही वो लड़ाई लड़ ही रहे थे, ठीक है। उन्होंने बहुत सारी ट्राइब्स को, जो कि एक्चुअली वॉर लाइक ट्राइब्स थी, ठीक है, काफ़ी बारबरस ट्राइब्स थी, उनको फेस किया था, तो उनको मालूम था कि किस तरीके से फाइट करना है। इसी वजह से ये जो फाइट थी वो उनके लिए बहुत ही आसान थी। नेक्स्ट हम देखेंगे Babur's use of efficient artillery and mobile cavalry. उनकी कैवलरी भी काफ़ी एफिशिएंट थी, काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, हॉर्समैन उनके बहुत स्ट्रॉन्ग थे, ठीक है, और बिल्कुल well equipped and organised ordered way में थी। आर्टिलरी तो हम, मैं खैर आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि एक और मेजर रीज़न था उनका जीतने का, वो था आर्टिलरी। उनके पास ऐसे लोग थे जो आर्टिलरी में माहिर थे, तो इस वजह से भी वो जीत पाते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे highly evolve system of warfare. As I mention कि हमेशा से वो लड़ते आए हैं, तो उनको बहुत सारी वॉरफेयर की टेक्निक्स पता थी, जैसे तुलगमा टाइप की टेक्निक हो गई, और उन्होंने जो कि बिल्कुल उन्होंने यूज़ करी बैटल ऑफ पानीपत में। आगे हम पढ़ेंगे बैटल ऑफ खानवा, उसमें भी आपको ये टेक्निक देखने को मिलेगी, प्लस आर्टिलरी और उनका जो क्या बोलते हैं कैवलरी भी बहुत स्ट्रॉन्ग थी। इसके अलावा रूमी स्टाइल ऑफ वॉरफेयर, तो ये सारी चीज़ों ने उनको एक एडवांटेज पोजीशन पे लाके खड़ा कर दिया था, जिसकी वजह से वो बहुत आसानी से जो है जीत पाते हैं। और वहीं पे सामने अगर आप देखेंगे तो इब्राहिम लोदी की जो सेना थी वो बिल्कुल ही अनऑर्गेनाइज थी और उनका कोई सिस्टम नहीं था वॉरफेयर का, और ऊपर से उन्होंने कोई बैटल भी काफ़ी लंबे समय से फाइट नहीं करी थी, तो ये भी रीज़न बनता है जो है जिसकी वजह से इब्राहिम लोदी हारते हैं और बाबर की जीत होती है। नेक्स्ट हम देखेंगे Ibrahim's raw and inexperienced army, ये खैर मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। नेक्स्ट हम देखेंगे Ibrahim Lodi received no support from other Indian rulers, की इनके खुद के अंकल जो हैं वो इनवाइट करते हैं बाबर को इस बैटल के लिए। इसके अलावा आपको पता है बहुत सारे राजपूत रूलर्स जिनमें से राणा सांगा भी है, वो भी इनवाइट करते हैं बाबर को इनके अगेंस्ट। तो इस वजह से क्योंकि इब्राहिम लोदी को खुद को खुद इनके लोगों का सपोर्ट नहीं था, वो भी एक मेजर रीज़न बनता है। नेक्स्ट हम देखेंगे Babur in an active state of mind, क्योंकि वो कंटिन्यूसली जब यंगर एज से ही वो फाइट कर रहे थे तो वो एक्सपीरियंस उनके साथ था, तो ये भी एक मेजर रीज़न बनता है। और नेक्स्ट हम लास्ट पॉइंट इसमें करेंगे, one weeks time before the battle, twelfth to twentieth April 1526 CE। तो देखिए यहाँ पे एक और चीज़ थी कि देखो 12 तारीख को, 12 अप्रैल को ये दोनों सेना आमने सामने आ जाती है, पर 8 दिन तक कोई लड़ाई नहीं होती है। तो उस 8 दिन का पूरा का पूरा फायदा बाबर उठाते हैं और वो चारों तरफ से जो है इब्राहिम लोदी की सेना को घेर लेते हैं। तो वो जो टैक्टिस थी वो उनके लिए काफ़ी यूजफुल प्रूव होती है। और क्योंकि इब्राहिम लोदी कुछ खासा करते नहीं हैं, तो जिसकी वजह से आप देखेंगे ये भी एक मेजर रीज़न बनता है उनकी हार के पीछे और बाबर की सक्सेस के पीछे। और नेक्स्ट हम देख लेते हैं difficulties of Babur after the first battle of Panipat. देखिए अभी बहुत कुछ उनको जीतना बाकी है अगर उन्हें पूरे इंडिया को कैप्चर करना है। अभी उन्होंने सिर्फ दिल्ली और आगरा के एरिया को कैप्चर किया था, तो अब आगे उनके पास क्या चैलेंजेस थे, क्या डिफ़िकल्टीज थी जो वो फर्दर फेस करने वाले थे। तो इसमें हम पहला देख लेते हैं क्या pacification and winning the confidence of the vanquished and hostile people of India. देखिए इंडियंस के लिए जो बाबर है वो अभी के लिए फॉरेनर ही है, उनके अकॉर्डिंगली वो बारबरस है, ठीक है, जिस तरीके से उन्होंने बैटल ऑफ पानीपत फाइट की थी। और बहुत सारे जो अफगान सरदार्स हैं, जो राजपूत प्रिंसेस हैं, वो बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते थे बाबर को, तो जिसकी वजह से ये बहुत बड़ा चैलेंज था कि वो किस तरीके से विन ओवर करेंगे इंडियन लोगों को अपनी तरफ। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी उनके सामने फिलहाल। नेक्स्ट हम देखेंगे vehement opposition from the Afghan nobles. तो देखिए अफगान पावर को तो इन्होंने क्रश कर दिया है, बट इसके अलावा अफगान नोबल्स अभी भी हैं और वो बहुत सारे एरियाज़ में काफ़ी पावरफुल है। और बैटल ऑफ पानीपत के बाद उन्होंने अपने अपने एरियाज़ में इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी है और वो बिल्कुल ही बाबर को अपोज करते हैं। तो उनको कैसे विन करना था, जैसे कि हम देखेंगे कासिम संभाली है संभालपुर के, आ, संभाल के, ठीक है, ए, जो कि अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देते हैं। इसके अलावा है निज़ाम खान किंग ऑफ बयाना, इसके बाद है हुसैन खान मेवाती जो कि किंग बनते हैं मेवात के। इसके बाद है दरिया खान लोहानी, ठीक है, जो कन्नौज के या उनके नेबरिंग टेरिटरी के के एरियाज़ में पावर में है। बहान खान है जो सन ऑफ दरिया खान लोहानी है। तो अब ये है किंग ऑफ बिहार। तो देखिए अभी काफ़ी सारे नोबल्स हैं जो कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है और वो सब अपोज कर रहे हैं बाबर को। तो अब ये बाबर के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि वो कैसे इनके ऑपोजिशन को फेस करेंगे। नेक्स्ट डिफिकल्टी हम देखते हैं restlessness among his army who yearned to go back to Kabul. देखिए काबुल का जो वेदर कंडीशंस हैं और इंडिया की वेदर कंडीशंस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वो ठंडा इलाका है जहाँ की आप देखेंगे दिल्ली की यहाँ पे गर्मी काफ़ी पड़ती है। तो यहाँ पे जो उनके सोल्जर्स थे वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे, क्योंकि एक तो वो कंटिन्यूसली फाइट कर रहे थे और ये वेदर कंडीशंस उनको सूट नहीं कर रही थी और काफ़ी लंबे समय से वो अपनी फैमिली के से भी दूर थे। तो यहाँ पे उनके लिए एक ये भी चैलेंज था कि वो कैसे अपनी आर्मी को ये कन्विंस करे कि वो आगे भी बैटल में उनका साथ दे। तो ये भी एक मेजर प्रॉब्लम थी। नेक्स्ट हम देखते हैं the opposition from the brave and formidable Rajput. और अभी आपको पता है कि राणा सांगा जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और उनको भी ये लगा था कि इस बैटल के बाद जो है uh, बाबर जो है वापस काबुल चले जाएंगे, पर वैसा नहीं होता है। बाबर ये डिसाइड करते हैं कि वो आगे भी फाइट करेंगे और ओवरऑल इंडिया को जीतेंगे। तो यहाँ पे वो एक बहुत बड़े डेंजर बन जाते हैं राजपूत्स के लिए। तो यहाँ पे uh, अब एक और प्रॉब्लम है, डिफ़िकल्टी है कि उनको राणा सांगा जो कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पावरफुल रूलर थे, उनको वो कैसे हराएंगे, उनका सामना वो कैसे करेंगे। और लास्ट में हम देखेंगे Babur's war with Rajput under the formidable adversary Rana Sanga की, जो जैसा मैंने आपको बताया कि राजपूत तो ऑलरेडी उनको अपोज कर रहे हैं और उनके जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रूलर है जो है राणा सांगा, अब उनको उनके साथ बैटल फाइट करनी पड़ेगी, उससे वो भाग नहीं सकते थे। और यहीं पे अब आप देखेंगे आ, होती है बैटल ऑफ खानवा, किसके बीच, राणा सांगा के बीच और बाबर के बीच होती है 1527 सीई में, जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगी। और यहाँ पे फ़िलहाल के लिए ये टॉपिक कंप्लीट होता है। तो हमने इस टॉपिक में पूरा जो बैटल ऑफ पानीपत है और जो कॉन्क्वेस्ट है बाबर का वो डिस्कस कर लिया है। आपके अगर कोई भी डाउट्स हैं तो आप इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई है so do not forget to subscribe the channel, like, share and comment. Thank you so much for watching. और मुझे पता है आप लोगों के एग्जाम्स भी बहुत पास हैं, तो all the very best for your exams. I will see you in the next video. Till then take care, stay safe.